केवल स्मॉल स्केल business के रूप में ही बनकर रह गए। वहीं दूसरी ओर एक ने बिलियन डॉलर टेंथ क्लास में पढ़ता था ना, तो मेरे स्कूल के बाहर ही Bittu Tikki Wala रेडी लगाया। लेकिन जब मेरे दादाजी ने शॉप को शुरू किया था तो वो शॉप भी किराए की थी। ढाई सौ से ज़्यादा आउटलेट पूरे इंडिया में बना चुका है। वाह, हमारे पूर्वजों ने कितना तगड़ा business बना के हमें दिया है। This video is powered by Metas Lifestyle, India's leading manufacturer of stainless steel, modular kitchen, bathroom vanity, wardrobes and steel interior. Franchisee showroom, pan India. दोस्तों नमस्कार, आज मैं आपके सामने एक ऐसी सच्ची कहानी लेकर आया हूं जो आपको ये सोचने पर मजबूर कर देगी कि क्या मेरा business बहुत अच्छे तरीके से चल रहा है, अच्छा प्रॉफिट भी दे रहा है और मैं आगे भी बढ़ रहा हूं, उसके बाद भी आप पिछड़ सकते हैं। ये बात शुरू होती है उस कहानी से जो मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं। मैं अपनी फैमिली के साथ हरिद्वार दर्शन के लिए गया हुआ था। मैंने गंगा स्नान किया, उसके बाद हम होटल में रुके और होटल में रुकने के बाद मेरा मन किया कि चलो एक बार मार्केट घूम के आते हैं। जब मैं मार्केट घूमने निकला तो मैंने बहुत सारी शॉप देखी, नई शॉप भी देखी, पुरानी शॉप भी देखी। वहीं पर मैंने एक नई शॉप के ऊपर लिखा हुआ देखा कि E S T D since 1860, 1860 से वो दुकान वहां पर है। अब देखो दोस्तों, 100 साल से पुरानी बात हो गई तो मन में एक जिज्ञासा होती है कि यार 100 साल से ज़्यादा business करते हुए समय इस business ओनर को हो गया, चलो इसके बारे में थोड़ा जानते हैं। जैसे ही मैं शॉप में घुसा ना, एकदम नया इंफ्रास्ट्रक्चर बना हुआ था, बहुत प्यारी दुकान बनी हुई थी और इतनी भीड़ थी, इतनी भीड़ थी कि वहां पर काउंटर पर लोगों को सामान देने के लिए उस व्यक्ति के पास टाइम नहीं था, उसने टोकन दिए हुए थे। तो मेरे मन में जिज्ञासा हुई, मैंने उस व्यक्ति से पूछा, वहां पर 26-27 साल का एक लड़का बैठा हुआ था। मैंने पूछा भैया एक बात बताइए, आपकी शॉप तो देखने में बिल्कुल नई लग रही है, लेकिन वहां लिखा हुआ है E S T D since 1860, तो ये 1860 में शुरू किए तो नई कैसे और आप कब से कर रहे हैं इस business को? तो उसने कहा जी मेरे जो दादाजी है ना, उनके भी पिताजी ने इस business को शुरू किया था। मैंने कहा अच्छा, ये तो बहुत अच्छी बात है, मतलब 3 जनरेशन हो गई, आपके दादाजी के भी पिताजी, फिर आपके दादाजी, फिर आपके पिताजी और अब आप, मतलब चौथी जनरेशन आप हैं, 3 पीढ़ियां निकल चुकी हैं। उसने कहा हाँ, बड़े गर्व से कहा। तो मैंने कहा यार मुझे थोड़ा सा बता सकती हैं कि ये 3 पीढ़ियों का जो business है, चौथी पीढ़ी जो इस business को संभाल रही है, आपने कितनी तरक्की की और कैसे business शुरू किया था? तो वो लड़का थोड़ा सा मुस्कुराया और उसने कहा कि ये business ना 1860 में मेरे दादाजी ने शुरू किया, दादाजी के पिताजी ने शुरू किया था। जब ये business शुरू किया था तो हमारी छोटी सी शॉप थी, छः बाई सात की हमारी शॉप थी और मेरे दादाजी खुद अपने हाथ से मिठाइयाँ बनाते थे और बनाने के बाद लोगों को देते थे, उनको बड़ा पसंद आया। धीरे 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 मेरे परदादाजी जो थे उन्होंने उस business को थोड़ा सेट किया। उसके बाद जब business थोड़ा एस्टेब्लिश हो गया तो मेरे दादाजी उस business में आ गए, उन्होंने थोड़ा business और बढ़ाया, काम के दायरे को और बड़ा किया और ज़्यादा ग्राहक हमारे पास आने लगे। फिर मेरे पिताजी जब आए तो उन्होंने इस business को संभाला और मेरे पिताजी के बाद अब मैं इस business को संभाल रहा हूँ। मैंने कहा यार 4 जनरेशन लग गई, 160 से भी ज़्यादा साल आपको हो गए, थोड़ा सा फाइनेंशियल्स के बारे में बताएंगे? तो वो लड़का थोड़ा सा घबराया, कहने लगा कि आप इनकम टैक्स डिपार्टमेंट से तो नहीं है?
मैंने कहा मेरा नाम Dr. Amit Maheshwari है और इनके बिजनेस ट्रेनर हूँ। कह रहे अच्छा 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 हाँ सर, मैं वही कह रहा था कि आपकी वीडियो मैं पहले लंबे समय से देखता आ रहा हूँ, पर पहले आप थोड़े मोटे थे और अब आप थोड़ा स्लिम हो गए हैं, इसलिए माफ़ी चाहता हूँ आपको पहचान नहीं सका। तो मैंने पूछा यार मुझे बताओ थोड़ा बिजनेस के बारे में। तो उसने कहा कि सर ये जो शॉप है ना 1860 में शुरू हुई थी और जब शुरू हुई थी तो बहुत छोटी सी शॉप थी। हर व्यक्ति जो नई जनरेशन में आया इस शॉप का आकार बड़ा करता गया और आप देखिए आज जो मेरी शॉप है वो लगभग 1500 स्क्वायर फीट में बनी हुई है, मतलब 150 गज से की जगह मेरे पास है और इस शॉप को हम बढ़िया तरीके से चला रहे हैं। मैंने कहा थोड़ा फाइनेंशियल्स बताएंगे। कह रहे एक सौ बासठ साल से लेकर जब ये बिजनेस हमने शुरू किया था तो एक सौ बासठ साल में 2022 तक जब हम पहुंच पाए हैं तो आज मेरा बिजनेस ना बहुत अच्छे लेवल पर आ गया। मैंने कहा थोड़ा बताओ। कहने लगा कि मेरे पास 30 लोगों का स्टाफ है, इंक्लूडिंग मी, मुझे मिलाकर 30 लोग हैं, मतलब 29 मेरे पास स्टाफ है। मेरी टोटल एसेट की जो वैल्यू है वो साढ़े आठ करोड़ रुपए है। लेकिन जब मेरे दादाजी ने शॉप को शुरू किया था तो वो शॉप भी किराए की थी और एक आना उसका किराया था। मेरे परदादा ने जब शुरू किया था, दादाजी ने किया तो दो रुपये उसका किराया था, मेरे पिताजी ने शुरू किया तो पाँच सौ रुपये उसका किराया था। और आज ये दुकान मेरी अपनी है और आज मेरी जो शॉप है इसकी कीमत साढ़े आठ करोड़ रुपए है। देखा हमने कितनी तरक्की की है। एनुअल टर्नओवर की बात करूं तो 3.6 करोड़, मतलब साढ़े तीन करोड़ से ज़्यादा का हमारा टर्नओवर है। एवरेज देखें तो पर मंथ लगभग 30 लाख की सेल हम लोग करते हैं। एवरेज देखें तो हर रोज़ एक लाख रुपए की सेल करते हैं और मेरे बिजनेस में 20 से 25% का मार्जिन है, मतलब 20,000 से 30,000 रुपए मैं पर डे कमाता हूं। देखिए दोस्तों, चार जनरेशन लगने के बाद भी एक बिजनेस इस लेवल तक पहुंचा है। वहीं दूसरी ओर मैंने एक दूसरी शॉप को स्टडी किया। मैंने कहा यार ये बिजनेस मॉडल तो मुझे समझ नहीं आया, चार जनरेशन भी लग गई और अभी तक आप केवल साढ़े आठ करोड़ की वैल्यूएशन तक पहुंचे हैं और आपके पास एक लाख रुपए की सेल है, बीस हज़ार रुपये रोज के हिसाब से पाँच छः लाख रुपए महीना आप कमाते हैं। वहीं दूसरी ओर मैंने दूसरे बिजनेस को स्टडी किया, उसके बोर्ड के बाहर लिखा था E S T D since 1954, 1954 में वो दुकान शुरू हुई। 2022 तक कैलकुलेशन करें तो लगभग अड़सठ साल उस शॉप को शुरू किए हो गया था। और उसकी जब फर्दर कैलकुलेशन की गई 1954 से लेकर अड़सठ साल में टोटल जो उस कंपनी की एसेट है ना वो 36.62 करोड़ डॉलर, फाइन, तीन हजार छह सौ बासठ करोड़ डॉलर, इसका मतलब दो लाख उनचास हजार सोलह करोड़ रुपए की उसकी नेट एसेट है। अब ऐसा कैसे हो पाया कि एक बिजनेस तो 150 साल से ज्यादा का समय लगाने के बाद भी इतना आगे नहीं बढ़ा और एक बिजनेस केवल, केवल अड़सठ साल में इतना गुना हो गया। फाइन, उसकी एनुअल टर्नओवर अट्ठाईस पॉइंट एक शून्य करोड़ डॉलर, मतलब अगर इंडियन करेंसी में बोलूं तो एक लाख छियानवे हजार सात सौ करोड़ रुपए की टर्नओवर है एनुअल। एनुअल टर्नओवर तो छोड़ो, अगर हम इसको डिवाइड करके देखें तो उसकी जो पर, पर मंथ की टर्नओवर है वो है सोलह हजार तीन सौ इक्यानवे करोड़ और पर डे की कैलकुलेशन पाँच सौ छियालीस करोड़, पर आवर की कैलकुलेशन sixty eight point two five crore, पर मिनट की कैलकुलेशन भी करेंगे ना तो one point one three seven crore. एक व्यक्ति जो एक महीने में एक घंटे में जितना काम कर रहा है, दूसरे व्यक्ति उससे ज्यादा पुराना होने के बावजूद भी केवल और केवल एक दिन की कैलकुलेशन को बीट नहीं कर पा रहा, एक घंटे की कैलकुलेशन को बीट नहीं कर पा रहा। क्यों? क्योंकि दोनों के काम करने के सिस्टम में बहुत बड़ा अंतर है। क्या हुआ था कि मिस्टर रे क्रॉस, जिनका जन्म 1902 में हुआ, उन्होंने बिजनेस शुरू किया बावन साल की उम्र में। और आप रे क्रॉस को नहीं जानते तो आप इस ब्रांड को जरूर जानते होंगे कि मिस्टर रे क्रॉस ने जब इस बिजनेस को शुरू किया ना, तो वो छोटी सी शॉप थी, वो अपने हाथ से बर्गर बनाया करते थे और बनाने के बाद लोगों को सर्व करते थे। धीरे धीरे बिजनेस का सिस्टम लोगों को समझ में आने लगा कि यार ये प्रोडक्ट बहुत अच्छा है, इसमें प्रॉफिट मार्जिन अच्छा हो सकता है। और कुछ इन्वेस्टर्स के साथ मिलकर मिस्टर रे क्रॉस ने McDonald's की स्थापना की। आज पूरे भारतवर्ष में सत्ताईस हजार से ज़्यादा McDonald's है। वहीं दूसरी ओर एक कंपनी जिसको डेढ़ सौ साल से ज़्यादा समय हो गया, चार जनरेशन लग गई, उसके बावजूद भी वो एक स्मॉल स्केल business के रूप में आगे नहीं बढ़ पाए, उभर नहीं पाए, केवल स्मॉल स्केल business के रूप में ही बनकर रह गए। वहीं दूसरी ओर एक ने बिलियन डॉलर कंपनी बना के खड़ी कर दी। अब आपको लगेगा कि सर आपने शॉप के बारे में तो बता दिया, लेकिन हर एक व्यक्ति का ऐसा नहीं होता ना कि हर एक व्यक्ति McDonald's बन जाए। तो मैंने कब कहा कि दोस्तों आपको McDonald's से कंपीट करना है, आप कंपीट अपने आसपास के उन ब्रांड से करो जिनको आप तेजी से आगे बढ़ता हुआ देख रहे हैं। McDonald's तो एक उदाहरण है, जैसे McD, Starbucks, Domino's, KFC, Burger King, ठीक है ना, पिज्जा हट, डोनट्स, सबवे। आपको लगेगा ये तो इंटरनेशनल ब्रांड है, इनके बारे में बताकर तो कोई भी इंस्पायर कर देगा। तो इंडियन ब्रांड की बात करते हैं ना, चायोस, एक व्यक्ति ने चाय बनाने का बिजनेस शुरू किया, धीरे धीरे उसको सिस्टमेटिक तरीके से डिजाइन किया और एक्सपेंशन की ओर लेकर चला गया। अमूल इंडियन ब्रांड है। हल्दीराम एक, एक जनरेशन अभी, सेकंड जनरेशन अभी इनकी आई है इस बिजनेस में, हल्दीराम, ठीक है ना। चाय सुट्टा बार, एक यंग लड़का कॉलेज से बाहर निकलता है और चाय सुट्टा बार को बनाता है और सिस्टमेटिक तरीके से बिजनेस की प्लानिंग करता है और प्लानिंग करने के बाद फ्रेंचाइजी कर रहा है। ढाई सौ से ज़्यादा आउटलेट पूरे इंडिया में बना चुका है। बाटा एक ब्रांड है, चलो ये भी लगेगा बाटा बड़ा ब्रांड है, तो वाजी वाह जो आप खाते हैं चाप, वो चाप का बिजनेस भी बहुत एक्सपेंशन तक पहुंच चुका है। क्यों? क्योंकि जो लोग अपने बिजनेस में सिस्टम डेवलप करेंगे, एसओपी डेवलप करेंगे, बिजनेस को सिस्टमाइज करके बिजनेस का प्लान डेवलप करेंगे और प्लान लोगों को ऑफर करेंगे और उनको अपने साथ इन्वेस्टर लेकर, फ्रेंचाइजी लेकर, डीलरशिप के रूप में लेकर, डिस्ट्रीब्यूटर के रूप में लेकर आगे बढ़ेंगे, वही लोग अपार सफलता हासिल करेंगे। Bittu Tikki Wala तो इंडिया का प्रेजेंट ब्रांड है। कुछ ही वर्षों में जब मैं टेंथ क्लास में पढ़ता था ना, तो मेरे स्कूल के बाहर ही Bittu Tikki Wala रेडी लगाया करता था यादव जी, और आज पूरे इंडिया में बी टी डब्ल्यू इंडिया के नाम से उनके आउटलेट्स हैं और लगभग 200 से ज़्यादा एम बी ए और 10 ज़्यादा चार्टर्ड अकाउंटेंट उनके लिए काम करते हैं। तो इन्होंने सिस्टम को डेवलप किया। चलो और दूर की बात छोड़ देते हैं, केवल 12 साल पहले मैंने अपना ब्रांड शुरू किया Metas lifestyle, stainless steel modular kitchen, और सिस्टमेटिक तरीके से डेवलप करने के बाद आज पूरे भारतवर्ष में मैंने बहुत सारे फ्रेंचाइजी शोरूम और डीलरशिप शोरूम बनाकर खड़े कर दिए। ये केवल इस बात पर निर्भर करता है कि आप अपने बिजनेस के बारे में क्या सोचते हैं, कैसे सोचते हैं, कैसे डेवलप करते हैं, कैसे डिजाइन करते हैं और एक्सपेंशन तक ले जाने के लिए आपकी क्या प्लानिंग है। अगर आप प्लानिंग नहीं करेंगे तो लाइफ में आप आगे भी नहीं बढ़ पाएंगे। आपको तो लगेगा हमने प्रॉफिट अच्छा कमाया, हमने सेटअप बड़ा कर लिया, पर क्या वो सेटअप वास्तविकता में कॉम्पिटेटिव industry में बाकी ब्रांड से कॉम्पीट कर पाएगा? यदि नहीं तो वो चीज़ें आपको सीखने की सख्त ज़रूरत है।
किसी भी business को अगर एक्सपेंशन तक लेकर जाना है तो franchisee, dealership, distributorship, C and F and super stockist is a right method. और मैं इसका प्रेजेंट एग्जांपल हूं कि 12 साल में, 10 साल में हमने इतना बड़ा नेटवर्क खड़ा कर दिया। Business को सक्सेस करना है तो पांच ऐसे स्टेप्स हैं जो हमें डेवलप करने पड़ेंगे, उनको फॉलो करना पड़ेगा। नंबर वन, प्लानिंग। अगर आप सही तरीके से business का प्लान बना लेते हैं ना, तो उस प्लान पर इन्वेस्ट करने वाले बहुत सारे लोग आपके business में इन्वेस्ट करने के लिए तैयार हो जाते हैं। दूसरा, एक्सपीरियंस। आपको आपकी लाइफ का जो एक्सपीरियंस है ना, उस एक्सपीरियंस को एक सिस्टमेटिक प्लान के रूप में डेवलप करके लोगों के साथ शेयर करना है। दूसरा, एस्टेब्लिश। आप कैसे एस्टेब्लिश हुए हैं, उस एस्टेब्लिशमेंट के साथ आपकी क्या सक्सेस है और सक्सेस के साथ कैसे आप लोगों के साथ मिलकर उनको अपने साथ जोड़कर आगे बढ़ सकते हैं। और उसके बाद बिल्ड करना। जब आपने प्लानिंग कर ली, एक्सपीरियंस आपके पास है, एस्टेब्लिश आप हैं, तो अब आपको जरूरत है नेटवर्क को बिल्ड करने की, और बिल्ड करने के बाद वो नेटवर्क लोगों को डिलीवर करने की, और वो लोग आपके बिहाफ पर सेकंड लीडरशिप के रूप में काम करेंगे। तभी आप अपने business को next level multi dimensional growth तक लेकर जा सकते हैं। और इसी के लिए मैंने अपने बिजनेस एक्सपीरियंस के आधार पर आपके लिए डेवलप किया है कोर्स, और वो है ROPE, result oriented programme for entrepreneur. इसका नेक्स्ट ट्रेनिंग प्रोग्राम कब, कहां, किस शहर में है, इसकी जानकारी के लिए बोर्ड पर दिए हुए नंबर पर अभी कॉल करें। इसीलिए मैं हमेशा कहता हूं कि रोप है तो होप है। केवल प्रॉफिट कमाना ही एक व्यापार का उद्देश्य नहीं होता। जब तक आपके business का एक प्लान एक्सपेंशन के लिए नहीं बनेगा, तब तक आप नेक्स्ट लेवल हासिल नहीं करेंगे। वो कैसे करना है उसकी जानकारी के लिए आप अभी कॉल करें और प्रोग्राम अटेंड करें, और आप अपने business को नेक्स्ट लेवल तक लेकर जाएं और आने वाली जनरेशन को एक ऐसा business दें कि आपकी जनरेशन भी कहे कि वाह, हमारे पूर्वजों ने कितना तगड़ा business बना के हमें दिया है। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।